गुद मॉर्निंग स्ट्वन आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नाइन जिसका नाम है रिफ्रेक्शन ओफ लाइट तो हमने फर्स्ट वीडियो में पढ़ लिया था लैंस की डेफिनेशन लैंस होता क्या है अब हम पढ़ेंगे 9.4.1 सम डेफिनेशन उस्ट इन लैंस कुछ वह परिभाशा है जो लैंस से संबंदित है इसलिए आज हम पर रहे हैं प्रिंस्पल एक्सिस मितलब अक्ष एक्सिस मितलब अक्ष तो आप लैंस देख लेते हैं चाहे आप कॉन्वेक्स लैंस देखे हैं चाहे वह कॉन्वेक्स लैंस देखे हैं उनके सेंटर पार्ट से जो रेखा जाती है center path से ही जो डेखा जाती ही जैसे C1C2 देख रहे है आप उसे ही हम क्या कहते है principle axis मुख्य अक्ष कहते हैं चाहे वो आप convex lens में देखे चाहे वो convect concovalence में देखे से कन हे optical center प्रकाश केंद्र और आपका प्रकाश और दें जिलनार केंदर जहां से भी आपकी रेजस्ज पास होती है यहां पर चाहे हैं आपकी रेजस पास होती है उसे हम उप्टिकल सेंटर कहते हैं मतलब प्रकाश जहां से पास हो रही है गुजर रही है प्रकाश के लाती है थर्ड है प्रिंसिपल फोकस, the point at which the light raises parallel to the principal access after passing through a lens converse in convex lens and appear to diverse, कौन के lens is the प्रिंसिपल फोकस? principle focus क्या होता है? मतलब मुख्य focus, principle मतलब मुख्य, मतलब मुख्य, और focus, तो जो मुख्य अक्ष जो होता है, principle access होता है, उसके समाना तर, जो भी कीरन, जो भी raises, मतलब पैरलर, जो भी lights है, वो पैरलर निकलती है, समानत तर निकलती है उसके बाद वह मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर निकलती है ठीक है? बिंदु पर मिलती है, निकलती है पहले तो वो निकलती है तो हम उसे क्या कहते है? उप्टिकल सेंटर कहते है पंपर जाकर मिलती है लास्ट ओला पॉलंट चाह वह थित्रान कें इक임 पर। नेल केंडरी जहां पर जाकर अपने क्रिजस को फैला रही है तो जिस भी भाग में वो खीरन को फैलाती है जिस बिंदू पर फैलाती है उसे हम क्या कहते हैं फॉकस भाग में फोकस फोकस फोकार इस जसे हमरा सी प्रिंप ceux को छी पर जो में से पड़े सकंडश सी तो निऑपर शोपन पर जाद में फॉकस करें लेकर रह्या सिर्फिकल जिस कहते है तो अप्रिंपर फोकस जा parallels साफिकल से ऐसे कहते हैं तो प्रिंस्पल फोकस से लेकर उप्टिकल से लेकर प्रिंस्पल फोकस तक की जो लंबाई होती जो लेंथ होती है वो ही क्या होती है फोकल लेंथ होती है यहां से लेकर यहां तक की जो लेंथ है मतलब उप्टिकल से लेकर प्रिंसिपल फोकॉस तक की जो लेंट होती है उसे बोलते हैं फोकल लेंट मतलब इसे स्मॉल एप से डिनोड करते हैं इतना तो आपको समझ में आ गया होगा है ठीक है अब क्या करते हैं अब क्या करते हैं रूल्स फॉर्मेशन ऑफ इमेज बाइ लेंज लेंज से बने जो प्रिकाश्त रेश्थ होती है वह करते हैं तो नुटकर से गजती हैं वह किन्द्र वेसमें बीजलन के सीधी दीजग्याटी है अकटिकल से जाते हुए उप्रम स निकल जते हैं अं honor कोई भी विचलन ही हो रहा है कोई भी विचलन नहीं हो रहा है मोर नहीं रही है सीद निकल जा रही है रे पासिंग थ्रोऊ द आप्टिकल सेंटर सीदह वो निकल जाती है 2nd है if the rays which run parallel to the principal axis after reflection pass through the focus in convex lens and appear to pass through the focus in concave lens जो भी कीरन होती है, जो भी रेजिस होती है वो समयनांतर आपतित होती है देखे पैरलर पढ़ती है और प्रिंस्पल एक्सस से होकर गुजरती है प्रिंस्पल एक्सस मतलब ये बाला देख रहे हैं आप सीरे ये प्रिंस्पल एक्सस से होकर दोनों में ही वह प्रिंस्पल एक्सस को काटी हुई जाती है ठूट है देरेज रेजस भास थो भी तूट थृट साम तर्व मेझे थे उट साथ सीथ जो भी की रण मुख्य फोकस से लेकर मतलब प्रिंस्पल फोकस से होकर गुजरती आपती होती है चाहे वो कॉन्वेक्स लेंस में हो चाहे वो कॉन्केव लेंस में हो तो आपको यह समझ में आए कि जो प्रिंस्पल एक्सेस है उसी के ही डारेक्शन पे वो फोकस होता है चाहे वो कॉन्वेक्स में हो चाहे वो कॉन्केव में हो तो हम अब पढ़ लेते हैं एक्टिविटी सिक्स डिमोंस्ट्रेटेड बाए टीच्छी शिक्षक का द्वारा प्रदर्शन मड़री रिक्वर्स कॉन्वेक्स लेंस और पेपर आपको सिर्फ उत्तर लेंस चाहिए और पेपर तो यह आप अपनी घर में पेपर लेते हैं और उसे हम धुप में जाते हैं और उसके सामने हम उत्तर लेंस लेके जाते हैं उत्तर लेंस मतलब कॉन्वेक्स लेंस संड врेजस को हम ऐसे रखते हैं सादये सिधा उत्तर लेंस में पड़े और वह पेपर पेपर प्यूर्व अपनी रेजस को अभिसारित करें ठीक है काynn ver करें क्योंकि जो उत्तर लेंस से कॉन्वेक्स वह होकर गुजरती है तो वो क्या होती है? सीधे एक ही बिंदू पर जाके पड़ती है तो sun raises जब एक ही बिंदू पर जाके पढ़ेगी तो वो paper को क्या कर देगी? जला देगी यह किस वज़़े से हो रहा है? Converse के वज़़े से raises की Converse के वज़़े से अभी सारी लेंस भी कहते हैं इसलिए तो ये practical आप अपने घर में भी कर सकते हैं ये practical आप घर में भी कर सकते हैं देखें कि sun की raises जब एक उसमें पढ़ती एक बिंदू पर पढ़ती है तो वो paper को जला देती है formation of image by convex lens उत्ता लेंज से image का बनना प्रतिबिम्ब का बनना कैसे बनता है convex lens देख लेते हैं convex lens screen three blocks of wood match box pins, nails अब आप क्या करते हैं एक convex lens लेते हैं और उसे हम लकड़ी के गुटके में इस प्रकार फसा देते हैं ठीक है convex lens को अब दूसरे गुटके पर क्या लगा देते हैं मुमबत्ती लगा देते हैं सामने देखें पीच्चर में और तीसरे गुटके पर परदे को आलपीन से फसाते हैं परदे में पुरा white paper लगा दिया है ठीक अब उसे फसा दियां फसाने के बाद परदे को इस प्रकार फिक्स करते हैं मतलब इस पार्ट को इस प्रकार फिक्स करते हैं कि आगे-पीचे हम सरका सकते हैं इस गुटके को हम आगे भी ले जा सकते हैं मुंबति की लौ का प्रतिविम अधिक्तम चमकीला होता है। बहुत शाइनिंग होता है। अब आप उसकी मुंबति की दूरी जैसे बढ़ाते हैं प्रतिविम की दूरी प्रकृति भी बदलती है। तो इसमेन हमने पहले ऐसी तरीके से फिक्स कर दिया और जैसे ही हम मुंबत्ति की दूरी को बढ़ते है उसकी प्रकृति भी बदल जाती है, इस लेंज का जो यहां पर प्रतिविंब है वो बदल जाता है, ओड़ी बढ़ाने से ही प्रतिविंब में चेंजर चाने लग जाते तो वैसे ही images यहाँ पर उल्टी बनती है, चीक है, candle की जिती भी images होती है, जो परदे में बनती है, वो उल्टी बनती है, जैसे आप pictures में देख सकते हैं, ठीक, अब क्या करेंगे, image formed by concave lens, जो image होते हैं, जो outer lens से बनते हैं, concave lens से बनते हैं, वो कैसे होते हैं, तो इसमें जो होते हैं, जो प्रति बिम्भ होता है, वो क्या होता है, वो हम कैसे बनेगा प्रति बिम्भ, इस बारे में भी पढ़ेंगे, Convex lens लेते हैं, candle लेते हैं, आप पढ़ चुके होंगे 7th class में, की जो image होते हैं, वो concave lens में, concave mirror में कैसे बनते हैं, You must note that mirror reflected the light raises, on the other hand, lens reflects the light raises, जो भी आवतल दरपन में या आवतल दरपन में जो भी image बनते हैं, उसके बारे में हमने पढ़ा है, लेकिन जो दरपन हैं, उसमें परप्रकाश का क्या होता है, reflection होता है, जबकि lens में क्या होता है, reflection होता है, जो mirror में होता है, वो क्या होता है, परावरतन होता है, मतलब reflection होता है, लेकिन जब आप lens में आप देखेंगे, तो reflection होता है, अपवर्तित होती है, इसलिए आप lens के सामने कोई भी वस्तु रखते हैं कोई भी चीज रखते हैं सदय उसका आभासी और छोटा प्रतिविम बनता है जैसे आप पिक्चर में देख सकते हैं ठीक है उसका एक छोटा प्रतिविम बनता है आप देख लेते हैं application of lens लेंसों के अनुप्रयोग होते हैं application of lenses इसमें देख लेते हैं magnifying glass water lenses microscope magnifying glass आप तो देखे होंगे actually it is a convex lens for proper handling the lens is fixed on a frame with the handle this is used to make small object bigger and to get direct image this is also called simple microscope the eyes lens used by water, repairs and also magnifying glasses magnifying glasses आप देखे भी होंगे कि किसी भी चीज़ को बड़ी करके दिखाती है तो इसमें किस lens का use होता है convex lens का use होता है उत्तर lens का use किया जाता है और यह किसी भी आकरती को बड़ी करके दिखाती है जिसे हिंदी में कहते है आवर्धक lens इसमें एक handle बना होता है जिसकी वज़त से आप करते हैं और किसी भी चीज़ को आप सीधे देख सकते हैं इसे हम सरल सुक्षमदर्शी कह सकते हैं सिंपल माइक्रोस्कोप घड़ी और कुछ भी चीज रहती जो बहुत छोटी रहती है उसमें का जो भी पार्ट रहता है बहुत छोटा होता है उसे देखने के लिए हम मैगनिफाइंग यूस ग्लास का use करते हैं सेकंड है वाटर लेंस माइक्रोस्कोप जो वाटर लेंस माइक्रोस्कोप यह क्या होता है तो हमें अक्टिविटी 9 की मदद से देख सकते हैं अब आप क्या करते हैं सबसे पहले एक डिवाइडर की सहाथा से डिवाइडर की मदद से आप फ्यूमेडर की बोक्स अब आप क्या करते हैं फ्यूज हुआ टॉर्च बल्ब का धातु अलग कर देते हैं देखिए जो धातु अलग कर देते हैं देखिए इस तरीके से अलग करने के बाद उसके फिलामेंट को निकाल देते हैं अंदर में जो भरा हुआ फिलामेंट होता है जो वायर्स होते हैं उसे हम निकाल देते हैं बल्ब को आरी से काटें, अब बल्ब को पानी से भर कर उसे जलती हुई मुम बत्ती से मुम टपका कर सील कर दिये, जो जो उसका पानी भर ली है, भरने के बाद इसे मुम बत्ती जला कर उसके बाहर को सील कर दिये, पैक कर दिये, अब बल्ब को, अब हमारा क्या हो गया है, ल देख सकते हैं ओके water lens telescope अब water lens सुक्षमे दर्शी देखा था अब हम क्या पढ़ेंगे water lens दूर दर्शी पढ़ेंगे जी अब पढ़ेंगे water lens सुक्षमे दर्शी पढ़ेंगे अब पहले हैंगे दूर दर्शे, दूर की चीज़ देखने के लिए, तो आप उसे क्या करेंगे, तू स्क्वाइर और सिलेंड्रिकल पाइप्स, और एंपर्टी, बॉक्स इन और इंसेंज स्टिक्स, पहले बल्ब लेंज, जो आप आप एक्टिविटी नाइन में बताया हैं, उसे आप देख चुके हैं, अब अगर बत्ती के दो अलग-अलग ब्यास वाले डिब्बे में लें, अगर बत्ती के दो अलग-अलग बॉक्स लेते हैं, अब इसमें छोटा सा डिब्बा भसाते हैं, छोटे डिब्बे के एक भाग के लिए हम क्या लेते हैं, काट बूर लेते हैं, धक्कन बनाते हैं, अब इस धक्कन में गोल छेत कर देते हैं, जैसे पिक्चर में आप देख रहे हैं, छेत करने के बाद, अब दूसरे बड़े के एक सीरे पर हम convex lens जो 15 cm focus दूरी पर लगाते हैं इसके लिए मद्ध में 1 cm हिस्सा खुला छोड़ते हैं ताकि एक कागच चिपका देया जाए lens को डिब्बे में स्थिर रखते हैं lens को डिब्बे में स्थिर रखते हैं हिलाते नहीं हैं और इसे पूरे पार्ट को हम fix करते हैं और दोनों डिब्बे को इस प्रकार फसाते हैं कि दोनों lens जोनों bulb lens है और simple lens है वो डिब्बे के बाहरी सीरो पर हो तो आप हम देख लेते bulb lens और lens डिब्बों के बाहरी सीरो पर हो बल्ब लेंज को आँखों के पास रखते हुए दूसरे की वस्तु देखने के लिए दिब्बे खिसका कर फोकस करते हैं इससे प्रतिबे में क्या दिखेता है उल्टा दिखता है इससे रात को चंद्रमा का नजारा देखना मत भूलना हो सके तो स्टैंड बनाने के तरकीब भी सोचें क्योंकि इससे आपको बहुत अच्छा दूर की चीज का व्यू दिखाई देगा बहुत ही अच्छा चिक है यूमन आइज अ लिविंग लेंज मनुष्यों की जो आख होती है मानव नेतर हैं वो एक सजीव लेंज है लेंज से कम नहीं है यूमन आइज अ स्फेरिकल एंड फ्रंट पोर्शन इस अ बीट बगगिन विच इस ओल द लॉ कॉर्णिया जो मानव नेतर होता है एक उभरा हुआ भाग होता है Behind the cornea there is an picio screen which is called iris जिस cornea के पीछे एक अपार दरशी पदा होता है जिसे हम क्या कहते है iris कहते है देखिए iris there is a small adjustable hole in the center of iris which is called a pupil इरिस के मद्ध में एक छोटा सा होल होता है जिसे हम क्या कहते है पुपिल कहते है जिसे आप हिंदी में पुतली कहते है देखें ब्लै कलर का देखें इसे क्या कहते है पुपिल कहते है with the help of muscles automatically the diameter of the pupil decrease with much light of increase when we stand in darkness प्यूपिल का वर्क क्या है जो पेशो की सायता से इसका आकार स्वता ही अधी प्रकाश में छोटा हो जाता है जब ज़्यादा प्रकाश देते तो प्यूपिल पुतली होती है वो सिकूट जाती है और अधेरे में बड़ी हो जाती क्योंकि आप देखना चाहते है आपके आँख में प्रेशर नहीं पड़ता है लेकिन रोश्नी पढ़ने से आपके आँख में क्या हो जाती है थोड़ी सी कॉल्ग कि दबाओ पड़ता है जिसकी वज़ासे जो आपकी फीूपिल होती वो छोटी हो जाती है इसके पीछे एक नर्म हिस्सा होता है बहुत सो्ट हिस्सा होता है जो ट्रांसिधीलेंट नहीं आर्थ का बना होता है ए एक कॉन्वेक्स लेंस होता है जिसे आप नेत्रल कहते हैं मतलब the eye lens of the eye कहते हैं ठीक देखे lens blue आला पार्ट देख सकते हैं गी देखे lens तो वही है कि जो पारदर्शी पदार्थ होती है पारदर्शी जिल्ली होती है नैतर लेंज के पास जो पारदर्शी जिल्ली होती है उसे हम क्या कहते हैं रेटीना कहते हैं जो human में हो उसके सामने स्थित वस्तु का वास्तविक प्रतिभिम जो आप image देखते हैं वो net lens द्वारा retina पर बनता है net lens द्वारा किसमें बनता है? retina में बनता है देखे retina जो orange color का है वो वहाँ बनता है और retina के लगभग बीच में एक इस्थान होता है retina के जो सामने में जिसे हम क्या कहते है yellow spot कहते है पीत बिंदू कहते है पीत बिंदू पर बना प्रतिभिम इस्थ पस्थ दिखाई देता है यहीं पर आपका retina के आगे जो पीत बिंदू होता है yellow color का जवाब देख रहे हैं लेंस की मदद से यह आपके प्रतिभिम है जो इमेज है वह यहीं बनता है वह भी इसपस्थ बनता है किसी भी वस्तु से आने वाली जो प्रकाश होती जो light होती उसकी जो रेजिस होती वह cornea से गुजरती है इसके बार netl lens पर आपतीत होती है नें पर आपतीत होती है इससे अपवर्ति स्वस्त आंक से किसी व्यस्तु को सपश्ट देखने के लिए निवंतम 25 सेंटीमीटर की दूरी होनी चाहिए तो आज हम human eyes के बारे में पढ़े हैं The next point है हमारा Eyes defecteds Drishti Doze The first है Eye with short-sightedness or refusiation तो निकट Drishti Doze देख लेते हैं Short-sight Short-sight मतलब निकट Drishti Doze Some person whose eyes lens are not proper cannot see things at a distance In this the image of far away object is not formed on the retina but at a point in front of it this defected of eyes is called short-sightedness of myopia जो कुछ लोग होते हैं जो नेत्र लेंस बहुत अधीक वक्री होते हैं जी बहुत वक्री होते हैं जैसे आप दूर की वस्तु को इस पश्ट रूप से नहीं देख पाते हैं दूर की वस्तु होताई है इसे आप इसपश्ट अपने आँखों से नहीं देख पाते हैं इसकी डातिना नेतिर lens की स्वककस दूरी बहुत कम होती है इससी इसस्ति में जो दूर की वस्तु है जिसमें आप दूर की वस्तु नहीं देख पाते हैं उसे आप क्या कहते हैं? निकर दिश्टी डोस कहते हैं इसके निवारन के लिए आप उत्तर लेंस का उप्योब करते हैं तो पहले मायोपिया था मतलब मायोपिया and then second है हाइपर मेट्रोपिया तो आप first में कॉनकेव लेंस का यूज़ करते हैं तो इसके साथ ही ये चैप्टर हमारा complete होता है थैक्यू स्टुटेंट्स, वानाइस दे